जय गणेश जी महाराज। आप सभी को पता है कि जो हमारे गणेश जी महाराज है, इसकी पूजा कोई भी शुभ कार्य करने से पहले हम इसकी पूजा अवश्य करते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि जब भी कोई महिला खाना बनाती है घर में, तो खाना बनाने से पहले हमें तीन रोटी अलग से निकालनी है, जो कि हमारे भाग्य को बदल सकती हैं। पहली रोटी तवे पे डालते हुए हमें नाम लेना है कि ये रोटी हमारे गाय के लिए है, क्योंकि अगर हम जो पहली रोटी है उसको गाय को खिलाते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा होता है। नंबर दूसरी बात, दूसरी रोटी जो हम तवे पे डालते हैं उसमें कुत्ते का नाम लेना है कि ये रोटी हमारे जो भी कुत्ता है या कहीं आसपास है उसके नाम की है। और तीसरी रोटी हमें पक्षियों के लिए बनानी है, जो बेजुबान होते हैं, जो कह नहीं सकते, उनके लिए बनानी है। उनको छोटे-छोटे टुकड़े में करके हमें छत वगैरह पे डाल देना है या फिर मंदिरों में डाल देना है। ये रोटी, ये तीन रोटी आपका भाग्य बदल देगी। जो इंसान, जो इंसान जिसके घर में ये सब होता है उसके घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं रहती, उसका घर हमेशा धन धान्य से भरा रहता है और गणेश जी महाराज हमेशा खुश रहते हैं और अपनी मेहर बरसाते रहते हैं। उसकी मेहर हमेशा बरसती रहती है।